सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में chart Reading जरूर कर रहे होंगे। 100 Profit daily channel में आप सबका दिल से स्वागत है। सो फाइनली गाइस, यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं हम Bankex के बारे में और आपके Midcap Nifty के बारे में, चूँकि कल इन दोनों की एक्सपायरी है। यहाँ पर देखिए क्या है कि आपका जो Bankex है, आपकी जो क्लोजिंग दिया है ना, क्लोजिंग यहाँ पर दिया है कितने में, 58,475 में, राइट। मतलब इस जगह क्लोजिंग दिया। तो अगर इस जगह क्लोजिंग दिया है तो आप यहाँ पर एक काम करिए कि सबसे पहले अगर आप एक घंटे के चार्ट में जाएंगे या आप, अ, डेली टाइम फ्रेम के चार्ट में जाएंगे तो इस तरह से आपको यहाँ नीचे कुछ सपोर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। अब नीचे सपोर्ट कैसे देखने को मिलेगा, चलिए यहाँ पर आप क्या करिए, ए वन डे के टाइम फ्रेम में चले जाइए, ठीक। अब जब आप वन डे के टाइम फ्रेम में जाएंगे यहाँ पर तो आपको इस तरह से एक ट्रेंड लाइन ड्रा करना है। देखो मैं ट्रेंड लाइन इसलिए आप सबको समझाता हूँ, यहाँ से आपको ले जाना है, इधर से ये आपका रेजिस्टेंस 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 रेजिस्टेंस, इधर रेजिस्टेंस है ना, ये ट्रेंड लाइन आप ड्रा करते हुए जाइए। और यहाँ पर जो आपका ये जब इसने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट किया, इसके बाद यहाँ पर आकर किसने क्या किया, आपका सपोर्ट लिया, ठीक है। सपोर्ट लेने के बाद फिर फर्दर आपका ऊपर गया। तो जब यहाँ पर देखिए ऊपर जब गया, ये सपोर्ट है ना आपका, ये वाला यहाँ पर सपोर्ट लिया था, और सपोर्ट लेने के बाद फिर ऊपर गया और फिर इसको नीचे आया है। इसका मतलब क्या है, तो मार्केट जब इस तरह से इधर कुछ हुई, फिर इस तरह से इधर कुछ हुई, तो ये क्या बना, अगर आप लंबे टाइम में देखेंगे तो ये इस तरह से, इसको हम क्या बोलते हैं, कप एंड हैंडल पैटर्न बोलते हैं नीचे के लिए, है ना। अब यहाँ पर आप ऊपर देखेंगे तो ऊपर में इस तरह से आपको कुछ कप एंड हैंडल पैटर्न बनता है, इस तरह से, ऐसे बनता है ना, इस तरह से कुछ कप एंड हैंडल पैटर्न बनता है कि नहीं बनता है? अरे भाई इधर ही इसी तरह से बनता है कि नहीं बनता? बनता है ना। तो इसी तरह से आपका यहाँ पर नीचे अभी बन रहा है। तो नीचे के केस में भी इसी तरह से आपको देखिए यहाँ पर कप एंड हैंडल पैटर्न आपको कुछ बनता हुआ नजर आएगा, इस तरह से बना हुआ है, ये देखिए बना है ना, ये देखिए <laughs> अरे बना है कि नहीं बना है बताइए, बना दिया ना मैंने कप, ये देखिए। तो ये जो आपका डायरेक्शन है ये क्या बताता है कि मार्केट आपका यहाँ पर हो सकता है कि कुछ दिन में थोड़ा नीचे आने की कोशिश करे। चलिए अब यहाँ पर देखिए सिंपल क्या है कि आपको सपोर्ट आपको तो मिल चुका है, ये वाला, ये आपका सपोर्ट मिल चुका। तो अब यहाँ पर रेजिस्टेंस हम ड्रा करेंगे, तब रेजिस्टेंस आपका कौन आएगा, कौन सा आएगा, तो रेजिस्टेंस के लिए आप यहाँ पर जाइए ट्रेंड लाइन में, हॉरिजॉन्टल लाइन उठाइएगा और हॉरिजॉन्टल लाइन उठा करके ये जो आपका लेटेस्ट टाइम का इसका हाई था ना यहाँ पर, इसको आप यहाँ पर एक बार रेजिस्टेंस कंसीडर कर सकते हैं और ये रेजिस्टेंस होगा भी, ठीक है। तो चलिए इसको मैंने यहाँ पर रेजिस्टेंस बना दिया, ठीक है। रेजिस्टेंस को हम क्या करेंगे, यहाँ से रेड से मार्कआउट करेंगे और अब हम यहाँ पर सपोर्ट ढूंढते हैं। तो सपोर्ट देखिए ये होगा हमारा सपोर्ट, ये जो यहाँ पर कल नीचे जो मार्केट आई थी ना यहाँ पर देखिए, तो यही हमारा सपोर्ट कहलाएगा। अब ये सपोर्ट को हम क्या करेंगे, यहाँ से ग्रीन से मार्कआउट कर देंगे, ठीक है। ये आपका निकल गया। अब ये देखिए आप लोग पूछेंगे, बोला सर ये कैसे सपोर्ट होता है, देखिए यहाँ पर देखिए मार्केट ने यहाँ पर क्या किया था, रेजिस्टेंस लिया, फिर इस इसको यहाँ से ब्रेकआउट किया, फिर यहाँ पर देखिए ये सपोर्ट लेकर के फिर मार्केट ऊपर गई, फिर मार्केट यहाँ से नीचे आई, इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन किया, फिर मार्केट यहाँ फिर वापस इसी जगह का सपोर्ट लिया। तो इस तरह से आप कंसीडर थोड़ा सा कर सकते हैं। सेम रेजिस्टेंस के केस में यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस लिया था मार्केट, यहाँ सपोर्ट लिया, फिर वो वापस आया, फिर यहाँ पर आपका रेजिस्टेंस ले लिया, तो ये आपकी लाइन है। अब हम यहाँ पर चलेंगे किसमें, पंद्रह मिनट के चार्ट में चलते हैं सिंपल। तो जब यहाँ पर पंद्रह मिनट के चार्ट में जाएंगे, इसको रीसेट करेंगे तो आप देखिए इस तरह से आपका कुछ ये बन गया। अरे बन गया ना, है ना सही, परफेक्ट बना है कि नहीं बना है बताइए, परफेक्ट बना हुआ है। अब आप चाहें तो छोटे टाइम फ्रेम में आप यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं छोटे टाइम फ्रेम में। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक ट्रेंड लाइन ड्रा करेंगे ऊपर से, और ये ट्रेंड लाइन हम लेकर के आएंगे इसके टॉप से इधर तक हम मुंडी तक खींच देंगे इसका ट्रेंड लाइन। ये लीजिए हमने ये ट्रेंड लाइन ड्रा कर दिया।
है ना, प्यारा ट्रेंड लाइन बना है ना, बना है ना कि नहीं बना है, देखिए ये बना हुआ है, ठीक। और इसको हम थोड़ा सा इधर तक यहाँ पर कंसीडर कर सकते हैं, देखिए ये लीजिए बन गया, ओके। अब ये जब बन गया तो आपको क्या करना है, ये यहाँ पर हमारा रेजिस्टेंस बन जाएगा और नीचे आप यहाँ पर देख रहे होंगे आपका सपोर्ट है ही है, है? नीचे आपका सपोर्ट कौन सा है, ये वाला जो आपका, ये वाला आपका बड़ा सपोर्ट है, मतलब 58,236 का आपका सपोर्ट हो गया। ये ट्रेंड लाइन आपका ऊपर का रेजिस्टेंस हो गया। अब यहाँ पर एक छोटा सा रेजिस्टेंस हम और बनाएंगे, देखिए छोटे टाइम फ्रेम में, तो छोटे टाइम फ्रेम का रेजिस्टेंस यहाँ पर जाइए और इसको ये बनाइएगा। ये आपका छोटे टाइम फ्रेम का पहला रेजिस्टेंस है और ये आपका यहाँ पर होगा बड़े टाइम आपका बड़ा रेजिस्टेंस। तो आप चाहें तो इसको एक पहले तो यहाँ पर बना लीजिए और इसके बाद यहाँ पर जाइएगा आप, इसको पेंसिल को उठा करके रेक्टेंगल में जाइए और रेक्टेंगल में जा करके इसको थोड़ा आप इस तरह से आप जोन बना लीजिएगा, ठीक है। ये अब यहाँ पर आपको सब कुछ पता चला कि नहीं चला, बताइए। इतना मैंने मैथ यहाँ पर लगा दिया, इतना इस तरह से मैंने लगा दिया, तो कुछ तो आपको समझ में आया होगा। जब आपको समझ में आ गया तो यहाँ पर आप इस तरह से करिए, ये आपकी प्राइस लेवल है, ये आपका क्या बन गया रेजिस्टेंस। मैं आपको देखो इस बार मतलब बिल्कुल मैं प्राइस नोट करवाए दे रहा हूँ, इसी तरह से आप लोग भी कर लेना। रेजिस्टेंस बना, फिर आपका यहाँ पर चलो सपोर्ट बना देते हैं। अब सपोर्ट का मतलब ये आपका यहाँ पर ये नीचे का एरिया का सपोर्ट हो चुका है, ओके। अब आपका लेवल कहाँ तक जाएगा, तो लेवल भैया सीधी सी बात है आपका ये लेवल है, नीचे अगर मार्केट आपकी वहाँ तो जाएगी, पहला आपको ये, ये यहाँ पर लेवल दे देगा। ये लेवल आपको देने के बाद फर्दर आपकी जो गिरावट आएगी ना, वो यहाँ तक की गिरावट दिख रही है मुझे, ये वाली, ये आपका यहाँ तक, ये जो ट्रेंड लाइन थी ना, यहाँ तक की गिरावट मुझे दिख रही है, जो कि आपका 57,890 तक का टारगेट दिखाई देगा। कब? जब आपका ये लेवल, ये लेवल आपका ब्रेकडाउन करेगा तब यहाँ तक आपका लेवल मिलेगा। ये लेवल का मतलब ये है कि आप यहाँ पर देखिए, यहाँ से आपके बायर भी एक्टिव हुए थे तो इनका भी एसएल यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। और साथ में आपका ये जो ट्रेंड लाइन है ये इसका भी रिस्पेक्ट ये कर देगा, राइट। तो नीचे के लेवल आपको पता चल गए। अब अगर आप ऊपर के लेवल यहाँ पर देखते हैं तो ऊपर के लेवल में क्या है कि जब ये रेजिस्टेंस आपका है ना 58,722, जब ये आपका यहाँ से मान लीजिए कि मार्केट आपके रेंज में खुलती है, इसके ऊपर जैसे ही जाएगी तो आपका यहाँ पर डबल कंफर्मेशन के लिए क्या होगा, एक तो ये ट्रेंड लाइन का आपका ब्रेकआउट करेगा, दूसरा आपका ये रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट करेगा। तो जब इन दोनों का ब्रेकआउट करके ऊपर निकले आपका, तो फिर आप यहाँ पर एक बार कॉल के बारे में सोच सकते हैं और आपका टारगेट यहाँ पर जैसा कि 59,000 आपका देखिए यहाँ पर 59,200 तो ये आपका लंबा टारगेट हो गया, बट ठीक है इतना अगर आप नहीं भी रखते बट यहाँ तक जा सकती मेरे हिसाब से आपकी बैंक निफ्टी मतलब Bankex ऊपर की तरफ, ठीक है, क्योंकि वो दिख रहा है, वो दिख रहा है आपका कि वहीं से रेजिस्टेंस अगर लिया था ना तो यहाँ से अगर ये निकली तो यहाँ तक आपकी जाने में टाइम नहीं लगाएगा, राइट। ये तो हो गया आपका रेंज में खुल करके अप डाउन का केस। अब यहीं पर आते हैं, चलिए गैप डाउन गैप अप के केस में। देखिए मार्केट में गैप डाउन का मतलब ये होगा कि इसके नीचे मार्केट खुलना या इस एरिया में खुलना, ठीक है। इसके नीचे मतलब आपका 58,236 के नीचे खुलना। अगर इसके नीचे खुलती है मार्केट आपकी, इसका रेजिस्टेंस आप ले लेती, इस लाइन का आपका रेजिस्टेंस लेती है, या मार्केट मान लीजिए इधर खुल करके इसके ऊपर जाए और इस जगह से आपके यहाँ पर रेजिस्टेंस ले ले, तो हम यहाँ पर पुट बाई करेंगे। टारगेट वापिस आपका ये होगा, वापिस आपका 57,890 का आपका टारगेट होगा।
मार्केट मान लीजिए कि इस एरिया में खुल जाए, ये रेंज में खुल जाए, तो रेंज में अगर इसी एरिया में खुलती तो जब तक इसके नीचे नहीं आए तब तक आपको पुट बाई नहीं करना है, जब जब तक इसके ऊपर नहीं जाए तब तक आपको कॉल नहीं बाई करना है। सिंपल समझिएगा, दोबारा बोल रहा हूँ, ये आपकी जो रेंज है ना, ये वाली रेंज, ये आपकी लगभग लगभग दो से तीन सौ पॉइंट की रेंज है। इधर अगर आपकी मार्केट जब तक रहेगी नो ट्रेड कर देना। अब मार्केट है, मान लीजिए कि कभी कभार ऐसा करती है कि इधर मान लीजिए इधर गई, यहाँ से आपकी खुलती मार्केट यहाँ, अब यहाँ तक यहाँ गई, यहाँ के आने के बाद इस जगह आप जरूर डिसीजन ले सकते हैं। आप या तो यहाँ डिसीजन लीजिए या तो यहाँ डिसीजन लीजिए। कभी मैं एक न्यू बायर को यही बता रहा हूँ, कभी भी आपको अगर कॉल बाई करना है या पुट बाई करना है इस जगह करिए, आपको कॉल बाई करना है पुट बाई करना है यहाँ पर करिए, इधर कभी मत एंट्री करना, इधर एंट्री करेंगे आप फंस जाएंगे कभी भी ना। ये जो आपने देखिए इतनी मेहनत करके आप बताइए सपोर्ट लाइन बनाया आपने, रेजिस्टेंस लाइन बनाया, अब अगर आप यहाँ पर एंट्री करेंगे इस जगह तो इससे हमारे ज़्यादा बेवकूफ़ कौन हो सकता है बताइए, होगा ना। अरे मैं बोलता हूँ यहाँ से लेकर के यहाँ तक छूट जाएगा आपका, छूट जाने दीजिए, क्या फ़र्क पड़ रहा है, आप इस जगह एंट्री करिए। या यहाँ से लेकर के यहाँ तक छूट जाए तो क्या फ़र्क पड़ रहा है, आप इस जगह एंट्री करिए। जो भी करना है, चाहे काल में करिए चाहे पुट में करिए। मार्केट आपको ऊपर जाते हुए दिख रही है, आप यहाँ पर काल में एंट्री करिए, नीचे जाते हुए दिख रही है, आप यहाँ पर पुट में एंट्री करिए। अगर आप इस जगह एंट्री करेंगे ना तो ये आपका पिन पॉइंट होता है, यहाँ पर आपका ना ही बड़ा एसएल जाता है और आपकी प्रोबेबिलिटी जो है आपके प्रॉफिट होने की वो ज़्यादा होती है, राइट। चलिए, तो यहाँ पर आपको मैंने बता दिया कि गैप डाउन अगर मान लीजिए मार्केट इसके नीचे खुलेगी और नीचे जाएगी तो हम यहाँ पर यहाँ तक के लिए पुट बाई करेंगे, और अगर फर्दर इसके नीचे गई तो फिर ये 57,500 का भी लेवल आपको यहाँ पर दिखाई दे सकता है, राइट। तो देखिए ये लेवल जितने भी हमने बनाया ना, अब I hope आपने ये लेवल को आ, मतलब इसी तरह से बनाएंगे। अब दूसरा यहाँ पर चलते हैं, क्या एक और चीज़ आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। देखिए ये जो आपका लेटेस्ट टाइम का लो बना था और हाई बना था, लेटेस्ट टाइम का लो और हाई का मतलब ये समझिए आपका ये लो था और ये हाई था आपका, है ना। इसी जगह आपकी मार्केट जो है तो कंटिन्यू कंटिन्यू यहाँ पर कंसोलिडेट कर रही है। तो अगर ये मार्केट आपकी यहाँ पर नीचे कंसोलिडेट करे, इसका मतलब यहाँ पर हम क्या करेंगे, फिबोनाची उठाएंगे। ठीक है, ये देखिए फिबोनाची उठाया और इसके लो पॉइंट से लेकर के ना इसके हाई पॉइंट तक हम यहाँ पर फिबोनाची ड्रा करेंगे, ये देखिए, है ना। जब ये हम फिबोनाची यहाँ पर हाई पॉइंट में ड्रा कर दिया, अब आप इसको लेवल निकालिए, 0.61 का लेवल देखिए और 0.5 का लेवल देखिए। ये लेवल की मैं पर्सनली बात कर रहा हूँ आपको, ये दोनों लेवल, ये दोनों लेवल। अब आपके क्या लेवल आ रहे हैं यहाँ पर खुद आप बताइए। 58,462 आ रहा है ना। यहाँ पर मैंने क्या बताया था, आप देखिए 58,437, यही बताया ना। अरे भाई 10-20 पॉइंट का फर्क तो हो सकता है कि नहीं हो सकता। ये आपका एक रिस्पेक्टिव सपोर्ट एरिया है, मैं आपको ये बता रहा हूँ। रिस्पेक्टिव आपका रेजिस्टेंस एरिया आपका ये है, तो जब तक इसके ऊपर नहीं जाएगी तब तक मार्केट आपके ऊपर नहीं जा सकती, ठीक है। जब तक इसके नीचे नहीं जाएगी तो मार्केट आपके नीचे नहीं जाएगी। अगर ये आपका 0.61 के लेवल के नीचे आपकी मार्केट गई, ठीक है, जो कि 58,437 आ रहा है, तो यही मैं आपको यही चीज़ बताया कि मार्केट अगर इसके नीचे जाएगी तो आपका ये लेवल यहाँ पर मिलना चाहिए, जो कि लगभग एक अच्छा आपका यहाँ पर 300 पॉइंट का आपका यहाँ पर टारगेट आपको देगा, ठीक है। तो देखो फिबोनाची बनाने से, सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाने से आपको ये चीज़ें यहाँ पर विधिवत पता चल जाती है कि हमारा लेवल जो है तो यहाँ तक होगा और इसी हिसाब से आपको यहाँ पर ट्रेड भी करना चाहिए, समझ गए। ये लेवल आप यहाँ पर बना लीजिएगा। Bankex में चलते हैं, साथ साथ हम यहाँ पर Midcapnifty में भी डिस्कस करेंगे आपको Midcapnifty में किस तरह से ट्रेड करना चाहिए।
तो ये आपके सामने देखिए Midcap Nifty का आपका चार्ट ओपन हो चुका है। ये डेली टाइम फ्रेम का मैंने चार्ट ओपन कर रखा है, ये मत घबराइएगा कि ये कैसे चार्ट है, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम का। अब डेली टाइम फ्रेम का मैं इसलिए चार्ट ओपन करता हूँ हमेशा क्योंकि मुझे सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखना पड़ता है कि कहीं मैं गलत ना हो जाऊँ। मेरी बात आप समझ रहे हैं? डेली टाइम फ्रेम का चार्ट यूज करने का ये मतलब है कि कहीं मैं गलत ना हो जाऊँ। तब गलत नहीं होने के लिए हमको डेली टाइम फ्रेम का चार्ट यूज करना पड़ता है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले एक्सटेंडेड लाइन में जाऊँगा, ठीक है। एक्सटेंडेड लाइन यहाँ पर उठा लिया मैंने। अब एक्सटेंडेड लाइन अगर यहाँ से लेकर के इधर से आप कहीं ड्रा करेंगे तो आप खुद देखिएगा कि आपका एक्सटेंडेड लाइन कहाँ पर जा करके मिला मिल रहा है। आप यहाँ पर बताइए, ये जो हमने आपको टारगेट दिया था प्रीवियस दो चार दिन पहले की वीडियो में, आपको खुद पता चल जाएगा कि हमने ये टारगेट क्यों दिया था और ये यहाँ पर क्या हुआ, ठीक है, समझ रहे हैं। इसका हमने टारगेट आपको ये बताया था कि नहीं बताया था? बताया था। तो अब ये तो हमारा ऊपर का ट्रेंड लाइन बन चुका है। अब नीचे आप यहाँ पर सपोर्ट देखिए, तो सपोर्ट जब आप देखेंगे तो सपोर्ट से पहले आप ये देखिए, ये जगह आपके यहाँ पर खाली है। तो ये जो आपका इनवैलिड गैप होता है ना मार्केट के अंदर, वो इनवैलिड गैप को मार्केट फिलअप करती है, आज नहीं तो कल वो फिलअप करना पड़ेगा। इनवैलिड गैप कभी मार्केट छोड़ नहीं सकती, और नहीं तो इस जगह जो उन्होंने पुट बाई किया उनको तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा। और यहाँ पर भी जिसने पुट बाई किया, इस कैंडल से अगर मान लो किसी ने पुट बाई किया होगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो बीच का इनवैलिड गैप है वो मार्केट कभी नहीं छोड़ती, इसको आपको उसको भरना पड़ेगा, ठीक। तो पहला तो ये कंडीशन। अब चलें यहाँ पर हम सपोर्ट डिस्टेंस के हिसाब से ड्रा करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर जाएंगे वापस सपोर्ट। सपोर्ट का मतलब ये जहाँ पर आपकी ये कल लो लो पॉइंट आया था, ये सपोर्ट है। अब सपोर्ट यहाँ पर भी देखते हैं तो ये आपका रेजिस्टेंस भी बना था, ये परफेक्टली ये सपोर्ट हमारा बन रहा है, परफेक्ट बन रहा है। यहाँ पर भी रेजिस्टेंस था तो ये गया, इसको ब्रेकआउट किया, तो यहाँ पर जब बाइंग आई थी आपकी, आई थी कि नहीं आई थी। अब आप एक बात बताइए, अगर आप डेली टाइम फ्रेम में जाते हैं, मान लीजिए डेली टाइम फ्रेम के कैंडल में जाते हैं, यहाँ पर आप खुद देखिए, यहाँ से जो आपकी बाइंग आई थी ना, तो कोई भी कैंडल आपकी यहाँ तक रेड नहीं बनी, नहीं बनी ना। तो कहने का मतलब यहाँ पर अगर आप डेली टाइम फ्रेम में देखें, मेरे से कई लोगों ने सवाल किया, बोला सर पाँच मिनट में तो दिख नहीं रहा कि यहाँ पर बाइंग आई, तो डेली टाइम फ्रेम आप खुद देखिए ना, यहाँ से बाइंग आई है ना, तो इनके स्टॉप लॉस यहाँ पर हीट है, यहाँ पर है कि नहीं है। इन्होंने अभी तक एग्जिट नहीं किया है अपने माल को। ये डेली जो यहाँ पर जैसे मंथली जो यहाँ पर एक्सपायरी का ये सौदा लेते हैं, जो यहाँ पर तीन मंथ तक का सौदा लेते हैं, वो इतना जल्दी एग्जिट नहीं करते, तो उनका एसएल यहाँ पर क्रिएट है, क्रिएट है। अब ये क्या करेगा, देखो आपका यहाँ तक मार्केट तो आ चुकी है, तो इनको अब डर लगना तो शुरू हो चुका है, इसमें कोई शक नहीं। तो जब इनको डर लगता है ना, तो डर इनका पहचानने के लिए आप देखना कभी भी कि मार्केट अगर नीचे आएगी ना, तो आपके जो पुट के तरफ का जो डाटा होगा ना, वो पुट की तरफ का डाटा क्या होता है, पुट में पुट में आपका क्या होता है कि आपकी वहाँ से जितने भी पुट सेल करके रखते हैं वो वहाँ से अपने पोजीशन को एग्जिट करना शुरू कर देते हैं। तो आप देखना ऑप्शन चेन में देख लेना, तो पुट की तरफ का आपका ओपन इंटरेस्ट आपका माइनस दिखाई देने लगा। जब भी पुट का ओपन इंटरेस्ट आपको माइनस दिखाने दे, दिखाई देने लगा, तो आपको ये समझना चाहिए कि भाई यहाँ पर पुट की जितने भी राइटर थे वो अभी अपनी पोजीशन को यहाँ से बुक करके एग्जिट कर रहे हैं और ये दूसरी जगह कहीं शिफ्ट हो रहे हैं। तो दूसरी जगह कहाँ शिफ्ट होते हैं वो वो फिर काल की तरफ शिफ्ट होते हैं। तो काल की तरफ जब आपको शिफ्ट होते हैं तो आप देखना जो आपका काल की तरफ का आपका ओपन इंटरेस्ट है ना, वो यहाँ पर आपको प्लस प्लस मतलब और ज़्यादा प्लस होता दिखाई देगा, राइट। इस इस बारे में मैंने वीडियो ऐसे बना रखा है, फिर भी अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप बोलेंगे तो मैं आपको दोबारा वीडियो बना दूंगा।
तो यहाँ पर मतलब ये है कि अगर आपके तरफ पुट की तरफ आपका ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर माइनस हो रहा है, इसका मतलब सिंपल बात यह है कि वहाँ से पुट राइटर डर रहे हैं जिन्होंने सेल करके रखा, तो वो मार्केट उनको लग रहा है कि नीचे आएगी, इसलिए वो वहाँ से भाग रहे हैं, अपनी प्रॉफिट को वहाँ पर बुक कर रहे हैं। ठीक, चलो तो ये आपका यहाँ पर आपका नीचे क्या हो गया, आपका सपोर्ट हो गया। अब ऊपर की तरफ अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो ऊपर आपका सेम रेजिस्टेंस आपका यही होगा, और ये जो आपका गैप था ये आपका ऊपर रेजिस्टेंस है, इसका ध्यान रखिएगा। तो आप यहाँ पर रेजिस्टेंस बनाइए। रेजिस्टेंस बनाने के बाद जब ये हो जाए तो आप इस आ, जो चार्ट है वो चार्ट को आप सीधे यहाँ पर पाँच मिनट या पंद्रह मिनट में जाइए। जब आप यहाँ पर पाँच मिनट और पंद्रह मिनट में जाएंगे तो इस तरह से आपको कुछ यहाँ पर चार्ट बनता हुआ नजर आएगा। अब आप बताइए खुद यहाँ पर जो हमने आपको रेजिस्टेंस बनाया था वही रेजिस्टेंस आ गया, जो प्रीवियस आपका रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट आपका बन चुका है। जब ये आप देख लिए तो नीचे का आपका यहाँ पर देखिए कि नीचे से कहाँ आपकी बाइंग स्टार्ट हुई थी और कहाँ ऊपर से सेलिंग स्टार्ट हुई थी। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो डेली टाइम फ्रेम में जो यहाँ पर ट्रेड करते हैं तो उनका मतलब ये है कि ये जो आपका यहाँ पर लिक्विडिटी यहाँ पर क्रिएट है, इसका मतलब ये आपका एक डिमांड जोन है, समझिएगा ये आपका यहाँ पर डिमांड जोन है। तो मार्केट क्या करती है कि जब भी कभी ये डिमांड जोन में आएगी तो यहाँ पर मार्केट आप में बाइंग आती है मार्केट में, और मार्केट फिर फर्दर यहाँ से ऊपर जाती है। तो डिमांड जोन में आना बहुत ज़रूरी मार्केट में, नहीं तो वहाँ पर उतने ज़्यादा बायर एक्टिव नहीं होते हैं, वहाँ पर सेलर एक्टिव होते हैं। ये क्लियर हुआ? चलो <laughs> अरे मैं बहुत बड़बड़ा रहा हूँ, मुझे पता है ये सब कहानी आप इतना जल्दी नहीं समझ पाएंगे, बट ठीक है, देखो थोड़ा थोड़ा भी आप समझे तो उतना बहुत है। अब यहाँ पर चलते पर्सनली कल के लिए बात करते हैं। तो कल के लिए यहाँ पर देखिए सिर्फ इतने चार्ट में अगर देखते हैं, इतने चार्ट की मैं बात करूँ, यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ से जो भी सेलर एक्टिव हुआ है ना, यहाँ तक उसने कोई भी प्रॉफिट बुक नहीं किया है। ठीक, कहने का मतलब ये जो आपके अभी आपका सप्लाई जोन जो बना हुआ है ना, यहाँ पर ये आपका सप्लाई जोन है मान लीजिए, तो सप्लाई जोन में आपके पूरे के पूरे एसएल क्रिएट हैं। इसके बाद यहाँ चूंकि मार्केट ने गैप डाउन दिया तो यहाँ भी आपके एसएल क्रिएट है, ऊपर की तरफ आपके एसएल वहाँ पर क्रिएट हैं, नीचे की तरफ मैंने आपको बता दिया कि नीचे की तरफ आपके एसएल 12,480 के पास क्रिएट है, राइट। तो इसका मतलब ये है देखिए कि अगर मार्केट तो ये रेंज में खुले, मान लीजिए कि हो सकता है अगर रेंज में खुले और आपका ये इसके नीचे जाती है, आपका 12,600 के नीचे अगर आपकी मान लीजिए कि Midcapnifty जाती है तो थोड़ा सा वेट करिएगा। अगर नीचे जाए तो आप यहाँ पर ऐसा नहीं है कि नहीं आपको पुट बाई नहीं करना है कि यहाँ से सेलिंग आई है तो आप ये सोचो कि नहीं नहीं बाइंग आएगी बाइंग आएगी, ऐसा मत सोचना। देखो डाटा भी निगेटिव आपको बता रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं डाटा यहाँ पर पॉजिटिव है, आपका पीसीआर पॉजिटिव है तो मैं पॉजिटिव चला जाऊँ, बिल्कुल नहीं। तो जब तक डाटा आपका यहाँ पर पॉजिटिव नहीं बनता तब तक हमको यहाँ पर मार्केट में पॉजिटिव अभी जल्दी सोचना नहीं है, है ना, ठीक है। हाँ ये हो सकता है कि आपको ट्रैप करने के लिए यहाँ तक ऊपर जाए फिर यहाँ से नीचे आ जाए, ऐसा हो सकता है, बट यहाँ पर जो लॉन्ग टाइम का यहाँ पर अभी मार्केट दिख रही वो यहाँ पर गिरावट का मौका दे रही। तो गिरावट के मौके में आपको कभी भी ये चीज़ ध्यान रखना कि जो आपकी पुट की ट्रेड है वो थोड़ा आपका क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं, बट कॉल के ट्रेड में आप यहाँ पर क्वांटिटी एक ही रखेंगे, ठीक है। ये मैं आपको बार बार समझाता हूँ। चलिए, तो ये सिंपल आप मिड कैप में समझ सकते हैं कि अगर इसके नीचे गई तो आपके नीचे आपका एक गड्ढा है, 12,500 आपका पहला यहाँ पर टारगेट दिख रहा है, सेकंड टारगेट आपका 12,480 है। अगर उसके भी नीचे जाएगी तो आपका 12,320 तक के भी टारगेट आपको देखने को मिलेंगे Midcapnifty में।
ठीक। अब यहीं पर मान लीजिए कि मार्केट यहाँ पर रुक, यहाँ पर रुकती है, सपोर्ट लेती है, सपोर्ट लेकर के ऊपर जाती है। तो देखिए सपोर्ट लेकर के यहाँ से बिल्कुल मार्केट ऊपर जा, जा सकती है। यहाँ पर आपको ये नहीं सोचना कि नहीं ऊपर नहीं जाएगी। और ऊपर कहाँ तक जा सकती है मार्केट, ये, ये आपका सप्लाई जोन है, साथ में आपका यहाँ पर क्या है कि एसएल क्रिएट है। तो इनका एसएल लेने के लिए मार्केट यहाँ तक जा सकती है, जो कि लेवल आपका 12,700 तक आ रहा है, ये आपको भूलना नहीं चाहिए। लेकिन ये तब ऊपर जाएगी, तभी आपको पोजीशन बनाना है जब इस बिग के ऊपर मार्केट यहाँ से ऊपर निकलने लगे तब। मतलब ये यहाँ से लेकर के ये जो एरिया आपकी नज़र आ रही है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा बना देता हूँ तो ज़्यादा ठीक होगा आपका। ये देखिए ये ठीक है, ये आपको पता चल गया, मतलब twelve thousand six hundred four zero, twelve thousand six hundred four zero के ऊपर ही आपको यहाँ पर कोई कार्रवाई करना है और आपका टारगेट जो है तो इस एरिया तक का होगा, ठीक है। और ये रेंज ऐसे बन गई, इसके नीचे जाएगी तो हमने आपको पुट बता ही दिया। गैप अप गैप डाउन के केस में सेम है। देखिए अगर बड़ा गैप डाउन होता है, मान लीजिए इधर कहीं खुले, इधर कहीं खुले, इधर कहीं खुले, तो आपको थोड़ा सा देखना चाहिए कि जब तक आपका 12,500 तक आपका मिड कैप है तब तक तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बट अगर ये 12,500 के नीचे गया तो यहाँ पर एक आपका हो सकता है कि और नीचे का यहाँ पर डाउनफॉल मिले, क्योंकि 12,500 में आपके अभी भी पुट राइटर यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो जब इनका एस एल हीट हो, होगा ना 12,500 वालों का, तो ये अपने क्या करेंगे, पुट में जो सेलिंग किए हैं वो पुट के पोजीशन को बाई करेंगे। तो जैसे ही वो पुट के पोजीशन को बाई करेंगे तो यहाँ पर पहले से ऑलरेडी सेलिंग आ रही है और वो पुट की पोजीशन को वापस बाई करेंगे तो फिर मार्केट आपकी फर्दर नीचे जाएगी और मेरे लेवल 12,320 तक के आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा। बट ये एक बात मैं आपको बता दूं, अगर बड़ा गैप डाउन खुलता है, मान लीजिए इधर कहीं खुलता है, तो आपको थोड़ा सा वेट जरूर करना चाहिए। वेट करके फिर ट्रेड लीजिए, मजा आएगा। बट मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ कि यहाँ जो आपके प्रीवियस यहाँ जो बायर बैठे हुए हैं ना, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर जब चार्ट लेकर के आएंगे प्रीवियस, आपको समझ में आ जाएगा ये आपके यहाँ पर बायर बैठे हुए हैं, ये आपका पहला है। सेकंड आपका देखिए ये भी लेवल आपको भूलना नहीं चाहिए आपको, मतलब 12,000 तक के लेवल आपको यहाँ पर मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये जो महान लोग बैठे हुए हैं ये भी अभी ऐसे इनके गए नहीं है। तो मार्केट अगर गिरने पर उतारू हुई तो ये, ये समझिएगा कि अगर कभी भी इसके नीचे मार्केट आई ना, ये मैं आपको जोन बना देता हूँ थोड़ा सा, इसके नीचे समझिएगा, इसके नीचे अगर मार्केट जिस दिन भी आई आपकी, ठीक है, तो आपको ये जो लेवल आपको देखने को मिल रहा है ना, ये वाला, ये लेवल आपको पक्का देखने को मिलेगा, यकीन करिएगा। मतलब वही है कि 12,300 के नीचे अगर मार्केट आई आपकी तो फिर ये लेवल भी आपको देखने को मिलेगा, लगभग 300 पॉइंट के नीचे भी गिरावट यहाँ पर आपको मार्केट में मिलेगी, ठीक। बट यहाँ से हम तो चाहते हैं कि मार्केट इतना ना गिरे, यहाँ तक आ करके किसी भी हाल में यहाँ तक आ करके मार्केट यहाँ से संभल करके ऊपर चले जाए तो ज़्यादा बेस्ट होगा, समझ रहे हैं। तो देखिए इसी तरह से आपको कुछ ट्रेड करना है, यही आपका ट्रेड प्लान होना चाहिए। बाकी यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस इस तरह से आप ड्रा कर लीजिएगा, ये आप यहाँ पर बना लीजिएगा इस तरह से। देखिए प्राइस लेवल है, ये आपका यहाँ पर सपोर्ट है, सपोर्ट जैसे आपको पता ही है आपको 12,600 का आपका सपोर्ट यहाँ पर बना हुआ है। रजिस्टेंस आप इसी तरह से बना लीजिएगा, रजिस्टेंस आपका ये हो जाएगा छोटे टाइम फ्रेम में, ठीक है। बड़े टाइम फ्रेम में आपको जो टारगेट यहाँ पर मिल रहा है, अब आप टारगेट की बात करें तो टारगेट देखिए ये आपको बता दिया मैंने, यहाँ पर आपका सप्लाई जोन है। सप्लाई जोन के बाद यहाँ पर आपको नीचे का जो टारगेट आपको दिखाई दे रहा है वो मैंने बताया कि 12,500 के नीचे के टारगेट है यहाँ पर पहले, और सेकंड टारगेट आपको 12,480 एंड 12,300 का, राइट। इस तरह से आपको थोड़ा सा ट्रेड करना है। बाकी मैं मार्केट के अंदर आपको जो भी हो सकेगा मैं ग्रुप के माध्यम से आपको वहाँ पर अपडेट करने की कोशिश करूँगा। फिर भी आपको बार बार समझाता हूँ, कैपिटल का ध्यान रखें, अपना क्वांटिटी कम रखें। आप जितनी क्वांटिटी कम रखेंगे आप वहाँ पर रुक पाएंगे। अगर आप क्वांटिटी बढ़ा देंगे आप मार्केट में रुक नहीं पाएंगे और आपको बड़ा लॉस हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी वीडियो तो थोड़ा सा यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें एंड इंजॉय करिए।